Hare Krishna everyone, welcome back to my channel ConciousLiving. I hope you all are doing really well. Uh, today I am going to talk about Bangladesh issue.
Hare Krishna everyone. हम सबने अपने पूरे जीवन में गीता कभी पूरी पढ़ी हो या नहीं पढ़ी हो, बट दो श्लोक ऐसे हैं जिनको सुनते हुए ही शायद हम सब बड़े हुए हैं, जो कुछ इस तरह से है। यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम अधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम् परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। इसका अर्थ है, जब जब धर्म की हानि होती है और अधर्म बढ़ता है, तब तब दुष्टों का विनाश करने के लिए और धर्म की स्थापना के लिए भगवान अवतरित होते हैं। पर और ऐसा नहीं है कि ये अधर्म अभी सिर्फ कलयुग है इसलिए अधर्म बढ़ रहा है। अगर हम देखेंगे तो सतयुग में भी अधर्म होता था, राक्षस जन्म लेते थे, त्रेता युग में भी, द्वापर युग में भी। तो ये जो अधर्म बढ़ रहा है ये सिर्फ कलयुग की वजह से नहीं है, ये हर युग में होता है और भगवान हर युग में अवतार लेते हैं जिससे वो दुष्टों का संहार कर सके और अच्छाई की रक्षा कर सके, साधुओं की रक्षा कर सके और धर्म की पुनर्स्थापना कर सके। पिछले कुछ दिनों में हम सबने देखा होगा कि बांग्लादेश में किस तरह से हिंदुओं के ऊपर अत्याचार किए जा रहे हैं, हिंदू टेम्पल्स के ऊपर अटैक किया जा रहा है, हिंदुओं की महिलाओं के साथ दुष्कर्म किए जा रहे हैं, उन पर अटैक किए जा रहे हैं। तो ये सब सुनकर हृदय विदीर्ण हो जाता है, ऐसे लगता है कि हमारे हिंदू सुरक्षित नहीं हैं। ऐसे में कुछ लोगों के मन में ऐसा प्रश्न उठता है कि भगवान स्वयं की रक्षा क्यों नहीं कर लेते हैं, भगवान अगर कहीं हैं तो वो हम सबकी रक्षा के लिए क्यों नहीं आते हैं। और दुर्भाग्य की बात यह है कि ऐसे प्रश्न करने वाले, ऐसे कमेंट्स करने वाले हम हमारे सनातनी ही हैं, हिंदू ही हैं जो ऐसे क्वेश्चंस रेज करते हैं। इससे ऐसे पता चलता है कि उन्होंने विग्रह सेवा, डीटी वर्शिप, भगवान की अस्तित्व मतलब उसको ठीक से समझा ही नहीं है, उन्होंने ठीक से जाना ही नहीं है डीटी वर्शिप क्या है, विग्रह क्या है, भगवान वास्तव में है नहीं है, कहाँ है, तभी वो ऐसे प्रश्न करते हैं। इसी को समझाने के लिए मैं आपको एक वृतांत सुनाना चाहूंगी जो श्रीला हरिदास ठाकुर से रिलेटेड है। श्रीला हरिदास ठाकुर हर समय भगवान का नाम जप करते थे, हरे कृष्णा महामंत्र का जप करते थे। वहाँ के राजा इसके विरुद्ध थे। उन्होंने कहा कि अगर आप नाम जप नहीं करेंगे तो वो उन्हें मार डालेंगे। तब श्रीला हरिदास ठाकुर ने कहा कि मैं मरना स्वीकार कर सकता हूँ पर मैं नाम जप नहीं छोड़ सकता। वहाँ के राजा ने श्री हरिदास ठाकुर को ये पनिशमेंट दी कि आपको 22 बाजार में ले जाकर कोड़ों से मारा जाए। उन्होंने अपने सैनिकों को आदेश दिया कि इन्हें तब तक पीटा जाए जब तक ये अपने प्राण न त्याग दें। अगर उनकी जगह कोई आम इंसान होता तो अगर उसको एक बाजार में भी कुछ देर तक कोड़ों से मारा जाता तो शायद वो वहीं अपने प्राण त्याग देता, पर श्रीला हरिदास ठाकुर के साथ ऐसा नहीं हुआ।
वो जो सैनिक थे राजा के, वो उनको कोड़े मारते गए मारते गए, पर श्रीला हरिदास ठाकुर कंटिन्यू वो अपना नाम जप करते रहे, क्योंकि उन्हें नाम आचार्य कहा जाता था। उन्हें भगवत का, भगवान का नाम जप करने में ही आनंद की प्राप्ति होती थी। वो ऐसे समय में भी रोने की जगह, बिलखने की जगह या परेशान होने की जगह वो ऐसी सिचुएशन में भी हरि नाम जप करते रहे। और जो राजा के सैनिक थे वो उनको कोड़े मार मार के इतने थक चुके थे, वो पसीने से तर-बतर हो गए थे। जब श्रीला हरिदास ठाकुर ने राजा के सैनिकों की ये दशा देखी तो उन्हें उन, उन पर भी दया आ गई। उन्होंने पूछा कि क्या आप लोग थक गए हो, क्या आपकी भुजाओं में दर्द हो रहा है? तब उन्होंने कहा कि हाँ, आपको मारने से हम थक चुके हैं, पर हमें ये डर है कि अगर आपकी मृत्यु नहीं हुई तो राजा हमें मृत्यु दंड दे देंगे। ये सुनकर श्रीला हरिदास ठाकुर सोच में पड़ गए कि मेरी वजह से इनको कष्ट होगा। ऐसा सोचकर उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। तो उन्होंने उनका शरीर मृत समझकर गंगा जी में डाल दिया। उधर दूसरी तरफ जब उनको कोड़े पड़ रहे थे और जब वो हरिनाम जप कर रहे थे, उस समय श्री चैतन्य महाप्रभु जो स्वयं कृष्ण ही है, उन्होंने अपने सुदर्शन चक्र को याद किया। जैसे ही उनकी फिंगर के ऊपर सुदर्शन चक्र आया, उन्होंने सुदर्शन चक्र को आज्ञा दी कि जो भी मेरे भक्त को इस तरह प्रताड़ित कर रहा है उन्हें तुरंत मृत्युदंड दो। पर उसी समय श्रीला हरिदास ठाकुर ने श्री चैतन्य महाप्रभु से ये विनती करी कि हे प्रभु, ये अबोध है, इन्हें आप कृष्ण प्रेम और कृष्ण भक्ति प्रदान कीजिए, अपनी भक्ति प्रदान कीजिए, इन्हें मृत्युदंड ना दे। तो उनकी जो प्रार्थना थी उसके अंदर इतनी शक्ति और इतनी करुणा थी कि वो सुदर्शन चक्र श्री चैतन्य महाप्रभु की उंगली से हिला तक भी नहीं। ऐसे थे श्रीला हरिदास ठाकुर, ऐसे भक्त थे कि जो इतनी विषम परिस्थिति में भी भगवान का नाम जप करते रहे और जब भगवान स्वयं उनकी रक्षा के लिए आतुर थे, सुदर्शन चक्र को आज्ञा दे चुके थे, तब भी वे ऐसे लोगों को क्षमा करने के लिए बोल रहे थे जो उन्हें ही मौत के घाट उतारने के लिए आए थे। जब श्रीला हरिदास ठाकुर ने देखा कि ये सैनिक मुझे कोड़े मार मार के थक चुके हैं, तो उन्होंने समाधि ले ली। और जो सैनिक थे, राजा के सैनिक, उनको लगा कि ये शरीर अब मृत हो चुका है, तो उन्होंने उनको गंगा जी में डाल दिया। गंगा के स्पर्श पाते ही वो पुनर्जीवित हो गए और वो अपना उठकर चल दिए। तो इस तरह से हमें ये नहीं सोचना चाहिए, मन में संशय नहीं लाना चाहिए कि भगवान है या नहीं, वास्तव में है या नहीं, अगर है तो वो हमारी रक्षा क्यों नहीं करते। जब भक्त प्रहलाद को भी हिरण्यकश्यप ने पूछा था कि तुम्हारा भगवान कहाँ है, क्या इस खंभे में भी है? तो प्रहलाद भक्त ने ये तो नहीं कहा था कि नहीं, मेरा भगवान तो वहाँ मेरे कक्ष में, उस मूर्ति के अंदर, उस विग्रह के अंदर है। पर प्रहलाद भक्त ने पूरे निष्ठा से कहा था, पूरे दृढ़ विश्वास से कहा था कि हाँ पिताजी, मेरे भगवान सर्वत्र है और वो इस खंभे में भी हैं। तो भक्त का ऐसा दृढ़ विश्वास होना बहुत जरूरी है। हमारे शास्त्रों में हमें ये सिखाया जाता है कि अहिंसा परमो धर्म है।
निसंदेह अहिंसा ही परम धर्म है, लेकिन अगर धर्म की रक्षा के लिए हिंसा की जाए तो वह सर्वथा उचित है। अगर हमें आत्मरक्षा के लिए, गौ रक्षा के लिए अगर हमें हिंसा करनी भी पड़े तो उसके लिए हमें सोचना नहीं चाहिए। अब बात यह है कि जो बांग्लादेश में जो स्थिति हो रही है उसके निवारण के लिए हमें क्या करना चाहिए। उसके लिए हम इंडिविजुअल अपने स्तर पर हो सकता है वहाँ जाके कुछ सहायता नहीं कर सके, पर एक चीज़ है जो हम यहाँ अपने घर बैठ घर के अंदर बैठकर अवश्य कर सकते हैं और वो है प्रार्थना। हमने देखा श्रीला हरिदास ठाकुर की प्रार्थना में कितनी शक्ति थी कि भगवान का सुदर्शन चक्र भगवान की उंगली छोड़कर उनकी आज्ञा मानकर उन सैनिकों को मृत्युदंड देने के लिए नहीं गया। उनकी प्रार्थना में इतनी शक्ति, इतनी करुणा थी कि सुदर्शन चक्र ने भगवान की आज्ञा को न मानकर श्रीला हरिदास ठाकुर की प्रार्थना को स्वीकार किया। तो इस तरह से हमें ये दृढ़ विश्वास रखना होगा कि प्रार्थना में अटूट शक्ति होती है। तो सबसे पहले तो हम वहाँ के डिवोटीज़ के लिए, वहाँ के हिंदुओं के लिए, उनकी रक्षा के लिए, आत्मरक्षा के लिए हम सबसे पहले काम तो प्रार्थना कर सकते हैं। और हमें आत्मरक्षा के लिए, सेल्फ डिफेंस के लिए जो आने वाली जनरेशन है उसको तैयार करना चाहिए कि जो अभी जो यूथ है वो सेल्फ डिफेंस सीख सके कि ऐसी किसी भी परिस-, विषम परिस्थिति में वो स्वयं की और अपने परिवार की और अपने देश की, अपने समाज की रक्षा कर सके। इसी के रिगार्डिंग तुलस गोस्वामी तुलसीदास जी ने श्री रामचरितमानस में लिखा है, हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रगट हो ही मैं जाना। देश काल दिशि बिसी विधि सिउ माही, कहूँ सु कहाँ जहाँ प्रभु नाही। अर्थात मैं यह जानता हूँ कि हरि यानी प्रभु ईश्वर सभी जगह समान रूप से व्यापक है, समान रूप से मौजूद है। देश दिशा और प्रेम से वो प्रकट भी हो जाते हैं। देश दिशा काल ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहाँ मेरे प्रभु ना हो। Let's all get together and pray for Bangladesh. Hare Krishna.